नमस्कार, मेरा नाम है आदित्य और आप देख रहे हैं BHU पाठशाला। आज है 26 नवंबर यानी भारतीय संविधान दिवस, उसके साथ ही साथ भारतीय कानून दिवस यानी राष्ट्रीय कानून दिवस, नेशनल लॉ डे। ये दिवस यानी ये 26 नवंबर का जो दिन है वो क्यों भारतीय संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, इस पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। देखिए, विश्व के सबसे विशालतम लिखित संविधान जिसके निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा था और 114 दिन की बहस हुई थी और 12 सत्र के उपरांत हमारी ये संविधान हमारे संविधान निर्माताओं ने तैयार किया था। इन महान विभूतियों ने 60 से अधिक देशों के संविधान का गहन अध्ययन किया, उनका मूल्यांकन किया, उसके उपरांत इस महानतम संविधान को तैयार किया है। तो चलिए बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है कि आज ये दिन यानी 26 नवंबर का दिन जो है उस दिन हम संविधान दिवस मनाते हैं और साथ ही साथ नेशनल लॉ डे यानी राष्ट्रीय कानून दिवस भी मनाते हैं। तो आखिर इसकी घोषणा कब हुई थी कि ये 26 नवंबर जो है वह संविधान दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ये पहले हम समझते हैं। यानी भारत में संविधान दिवस मनाने की घोषणा कब की गई थी, तो आप ये जान लीजिए 19 नवंबर 2015 को स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी मेमोरियल की आधारशिला रखते हुए यह घोषणा की गई थी कि प्रत्येक वर्ष भारतवर्ष में 26 नवंबर को भारतीय संविधान दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उसके पूर्व की स्थिति क्या थी, 2015 से पहले यह दिन किस रूप में मनाया जाता था, तो यह दिन यानी 26 नवंबर का दिन जो है वह राष्ट्रीय कानून दिवस के रूप में मनाया जाता था। अब अगर हम बात करें कि ये 26 नवंबर का दिन ही क्यों चुना गया भारतीय संविधान दिवस या राष्ट्रीय कानून दिवस मनाने के लिए, तो देखिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इतिहास में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है हमारे आधुनिक भारत के इतिहास में। इस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हमारा भारतीय संविधान बनकर तैयार हुआ था, इसी दिन स्वीकार किया गया था, इसी दिन अंगीकृत किया गया था। और देखिए इसी कारण जो है हम 26 नवंबर को भारतीय संविधान दिवस मनाते हैं, साथ ही साथ भारतीय कानून दिवस यानी नेशनल लॉ डे भी मनाते हैं। अब देखिए, अब बात आती है कि हमारा संविधान तो 26 नवंबर को बनकर तैयार हो गया, लेकिन लागू कब से हुआ? तो हम सभी पर हमारे देश का संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू होता है। इसी दिन से हमारा भारत जो है वह संविधान के दायरे में आ जाता है, यानी जो हमारा वर्तमान संविधान है वह 26 जनवरी 1950 को लागू हो जाता है। अब हम इसके आगे चलते हैं। अब देखिए, बात आती है कि अब हमारे संविधान की कुछ विशेषताएं क्या हैं उसको हम समझ लेते हैं। देखिए, मैं विशेषताओं का वर्णन करने से पहले आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगा कि आप विश्व के किसी भी संविधान को पढ़िए या समझिए या देखिए, आपको पांच कॉन्सेप्ट्स एक ही साथ विश्व के किसी भी देश के संविधान में नहीं मिलेंगे। वो कॉन्सेप्ट्स कौन-कौन हैं मैं आपको बताता हूँ। पहला है सॉवरेन यानी संप्रभुता, दूसरा है सेक्युलर यानी कि धर्मनिरपेक्षता या पंथ निरपेक्षता, सोशलिस्ट यानी समाजवादी, और डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक और रिपब्लिक यानी गणराज्य। ये पांचों कॉन्सेप्ट या पांचों अवधारणा या पांचों विचार अगर कह लीजिए तो किसी भी विश्व के किसी भी संविधान में एक साथ आपको नहीं मिलेंगे। उसके बाद मैं बात करता हूँ, हम सभी जानते हैं कि जो हमारा संविधान है वह विश्व का सबसे विशालतम लिखित संविधान है। इसी के साथ साथ एक हमारे भारतीय संविधान की विशेषता यह भी है कि ये एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। लिविंग डॉक्यूमेंट कहने का मतलब यह है कि ये जीवंत दस्तावेज है। कैसे जीवंत है? अगर इसमें किसी भी संशोधन की ज़रूरत पड़ती है तो संशोधन के लिए भी प्रक्रिया बनी हुई है। यानी आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में संसद के पास यह शक्ति है कि अगर जो भी ज़रूरत है समाज के अनुसार कोई संविधान में और परिवर्तन आवश्यक आवश्यक है तो उसको परिवर्तन, उसमें परिवर्तन किया जा सकता है। तो ऐसे ये क्या है, लिविंग डॉक्यूमेंट है, एक जीवंत दस्तावेज है। अब हम बात करते हैं अपने प्रस्तावना की। और साथ ही साथ देखिए इसमें एक चीज़ और है, हमारा भारतीय संविधान जो है वो रिजिड भी है और फ्लेक्सिबल भी है, यानी इसमें कठोरता भी है और लचीलापन भी है, दोनों का ये समावेश है। ठीक है, अलग-अलग प्रावधान हैं जहाँ से ये हमको पता चलता है कि एक बिल्कुल रिजिड है, बिल्कुल कठोर है। कुछ ऐसे प्रावधान हैं जहाँ से पता चलता है कि ये फ्लेक्सिबल है। तो इन चीज़ों में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो थोड़ा सा डिटेल्ड वे में अगर भारतीय संविधान का अध्ययन करेंगे तो आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। अब मैं आता हूँ प्रियम्बल की ओर, यानी प्रस्तावना की ओर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना क्या है पहले हम उसको समझ लेते हैं। देखिए <clears throat> कुछ इस प्रकार का है भारत का संविधान। आप देख पा रहे होंगे, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक इस, इस प्रकार हमारा पूरा ये प्रस्तावना है। इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, नीचे की लाइन में आइए आप। जैसे ही नीचे आते हैं आप, इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये जो लाइन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे बात की गई है आत्मर्पित करने की, यानी कि ये हम स्वयं पर ही लागू कर रहे हैं, ये किसी और पे लागू नहीं हो रहा है। पहले पहले हम किस पे लागू कर रहे हैं? ये हम स्वयं पर ही लागू कर रहे हैं। बड़ी बात ये है, कहने का सेंस ये है कि पहले हम इसे स्वयं पर लागू करेंगे, हम स्वयं इसका पालन करेंगे और फिर औरों को इसके प्रति जागरूक करेंगे। यही हमारे संविधान की भावना है, यही हमारे संविधान का एक मूल उद्देश्य कह सकते हैं आप। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, क्या है? आत्मर्पित करते हैं। क्लियर हो गया होगा, मैं समझता हूँ चीज़ें। अब मैं आगे बात करता हूँ। देखिए अगर आगे बात करी जाए कि ये हमारा प्रस्तावना हो गया। अब प्रस्तावना में क्या है, ये है इंग्लिश वर्जन, इसको भी आप देख सकते हैं, we the people of India. ये जो we the people of India है ये हमारे सोर्स को दर्शाता है कि अथॉरिटी किसके पास है, यानी सर्वोच्च जो सत्ता है एक तरीके से कह लीजिए, वह किसके पास है, तो वह है जनता के पास। यानी कि जो संविधान है इसका निर्माण जनता ने ही किया हुआ है, ये बात आप बिल्कुल क्लियर कट समझ लीजिए। जनता के बिहाफ पे यानी पीपल के बिहाफ पे वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी है और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने उसका निर्माण किया है। तो कहीं ना कहीं यही पता चलता है कि भारतीय लोगों ने ही हमारे संविधान का निर्माण किया है। अब हम आपको आगे बात करते हैं कि प्रस्तावना में कुछ बदलाव हुए। बदलाव क्या हुए ये आप समझ लीजिए। 1976 में एक संशोधन होता है, बयालीसवां संशोधन। कौन सा संशोधन होता है वो? बयालीसवां संशोधन होता है और उसमें जो है तीन शब्द हमारे प्रस्तावना में जोड़ दिए जाते हैं। उस संविधान संशोधन के तहत तीन शब्द जोड़े जाते हैं और वो शब्द कौन-कौन से हैं उनको आप समझ लीजिए। पहला शब्द आता है सोशलिस्ट, समाजवादी। दूसरा शब्द आता है सेक्युलर, पंथ निरपेक्ष, और तीसरा शब्द आता है इंटीग्रिटी यानी अखंडता। ये तीनों शब्द जो है हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्ष 1976 में यानी 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के बाद ये ऐड किए गए हैं। तो इस प्रकार हमारे संविधान की प्रस्तावना में कुछ बदलाव भी हुए हैं। देखिए, अब हम बात करते हैं कि हमारे यहाँ बहुत से विशेष कुछ प्रावधान हैं, जैसे फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, बहुत कुछ है। लेकिन मैं आज स्पेसिफिक रूप से अगर मैं बात करूँ संक्षिप्त रूप से, तो मैं दो प्रावधानों पर विशेष रूप से आपसे चर्चा करूँगा। हम सभी अपने फंडामेंटल राइट्स यानी अपने मौलिक अधिकार के प्रति जागरूक हैं, तो साथ ही साथ ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने मौलिक कर्तव्यों के प्रति भी जागरूक रहें। हम अपने अधिकार की तो बात करते हैं, लेकिन जो हमारे कर्तव्य है समाज के प्रति, देश के प्रति, उसकी बात नहीं करते हैं। तो ये मैं आप सबसे अपील करूँगा, ये एक बिल्कुल मेरी रिक्वेस्ट होगी आपसे कि हम सभी मौलिक अधिकारों के प्रति भी जागरूक रहें, साथ ही साथ जो हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं उनको भी हम बिल्कुल आत्मसात किए रहें कि हमारे कर्तव्य क्या बनते हैं समाज के प्रति, देश के प्रति और पूरे पर्यावरण के प्रति क्या बनते हैं हमारे उत्तरदायित्व, तो उसको भी हम उसका निर्वहन करेंगे। हमारे संविधान में कोई कोना ऐसा नहीं बचा है जिसको, यानी कि कोई भी क्षेत्र कह लीजिए आप, जिसको समाहित नहीं किया गया। यहाँ पर्यावरण की भी बात की गई है, बंधुता की भी बात की गई है, स्वतंत्रता की भी बात की गई है, यहाँ न्याय का भी बात किया गया है। यहाँ मतलब कोई कॉन्सेप्ट बचता नहीं है। इसीलिए हमारा यह संविधान जो है बहुत ही समृद्ध संविधान है। देखिए, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। <clears throat> कुछ चीज़ें हैं जैसे हमारे संविधान में भी कुछ कमियां हैं। अब जैसे आप सर ईविंग जेनिंग्स के अगर बात, बात करेंगे तो उन्होंने तो यहाँ तक कहा था कि हमारा संविधान जो है, हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, वो लॉयर्स पैराडाइज है, यानी कि वकीलों का स्वर्ग है। तो कुछ चीज़ें हैं, कुछ लोग यहाँ आरोप लगाते हैं कि हमारा जो भारतीय संविधान है वह एक उधार लिया हुआ संविधान है। बहुत से ऐसे आरोप रखते हैं। आरोप नहीं कह सकते आप उसको, उसका क्रिटिसिज्म कह सकते हैं, आलोचना कह सकते हैं, आरोप कहना सही नहीं होगा। तो हर एक चीज़ के दो पहलू होते हैं, लेकिन हमारे भारतीय संविधान में जो अच्छाई है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि ये समझिए जो पॉजिटिविटी है बहुत ही ज़्यादा है।
तो ये थी पूरी जानकारी आज संविधान दिवस के अवसर पर, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको चीज़ें समझ में आई होंगी। और मैं हैप्पी CONSTITUTION DAY नहीं बोलूँगा, मैं इसलिए नहीं बोलूँगा कि हमारे समाज में अभी भी जागरूकता की बहुत कमी है। हम संविधान को पढ़ें। मैं आपसे, अ, मेरी जो शुभकामनाएं हैं संविधान दिवस के प्रति, मैं कुछ इस प्रकार से देना चाहूँगा, मैं एक रिक्वेस्ट के माध्यम से देना चाहूँगा कि आप स्वयं भारतीय संविधान को पढ़ें, समझें, उसके प्रावधानों को जानें। आप किसी भी क्षेत्र से हों, साइंस के हों, आर्ट्स के हों, कॉमर्स के हों, किसी भी क्षेत्र से हों, लेकिन हमारे देश का जो ये सर्वोच्च कानून है, सुप्रीम लॉ है, इसके बारे में आप पढ़ें, इसको समझें और दूसरों को भी इसके प्रति जागरूक करें। यही मेरी संविधान दिवस की शुभकामनाएं होंगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, साथ ही साथ अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप BHU की प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर दिया हुआ है 9519383272 पे आप कांटेक्ट करके आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन करा के और अपनी चीज़ों को अच्छी तरीके से वहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसी के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।